नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। अभी मैंने इसका आपसे रिक्रिस्टलाइजेशन का कॉन्सेप्ट मैंने शेयर करने का सोचा, तो उधर मेरी बेटी भी बैकग्राउंड में वो सामने से वो भी कुछ पता नहीं कुछ बता रही है। अभी मैं इतना एलिजिबल नहीं हूँ कि उसकी बातों को, उसकी भाषा को मैं समझ पाऊँ। इमोशन को तो समझ समझ जाता हूँ, लेकिन वो क्या बोल रही हो नहीं समझ पाता हूँ। चलिए आज हम आपसे चर्चा कर रहे हैं कॉन्सेप्ट ऑफ Recrystallization. Recrystallization क्या है, रिक्रिस्टलाइजेशन का कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे हम रिक्रिस्टलाइजेशन को करते हैं, क्यों करना चाहिए, क्या नॉन केमिस्ट कोई है, नॉन केमिकल बंदा है, क्या उसको रिक्रिस्टलाइजेशन के बारे में समझना चाहिए। रिक्रिस्टलाइजेशन का हमारे दैनिक जीवन में, हमारे लाइफ में, हमारे सिविलाइजेशन के लिए, हमारी सभ्यता के लिए क्या इसका उपयोग हो सकता है, हम इन सारे चीजों को आपसे इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे। अब हम यहाँ आपको बता रहे हैं कंटेंट क्या क्या है, what is recrystallization, recrystallization कैसे काम करता है, इसके लिए कौन से सॉल्वेंट का हमें सिलेक्शन करना चाहिए, रिक्रिस्टलाइजेशन के लिए क्या क्या प्रोसीजर है, और ये प्रोसेस करने के लिए, ये प्यूरिफिकेशन मेथड करने के लिए कौन कौन से प्रॉब्लम्स हमें इनकाउंटर करने होते हैं। इन सारी चीजों को जानने के लिए आप अंत तक इस पूरे एपिसोड में बने रहिएगा। अब हम समझेंगे इंट्रोडक्शन, रिक्रिस्टलाइजेशन क्या है। दैनिक जीवन की हम बात करें, केमिस्ट्री को छोड़ो दोस्त, केमिस्ट्री केमिस्ट्री आता रहेगा जाता रहेगा, एक अच्छा इंसान बनना ज़्यादा जरूरी है। बहुत पहले मुझसे मेरे कॉलेज में एक जगत गुरु शंकराचार्य रामभद्राचार्य जी आए हुए थे, तो उन्होंने छात्र संघ के उद्घाटन में उन्होंने कहा था कि छात्र वह होता है जो अपने कठिन परिश्रम, स्वाध्याय और लगन से विधाता की लिखी हुई दुर्भाग्य रूपी रेखा को सौभाग्य में बदल दे उसे छात्र कहते हैं, और जो आजीवन लड़ने के लिए तैयार होता है, समाज में परिवर्तन कर सकता है, अपने अंदर की बुराइयां को दूर करता है, वही युवा है। युवा का उम्र से कोई लेना देना नहीं, और छात्र यानी स्टूडेंट का भी किसी उम्र विशेष से, वर्ग विशेष से कुछ भी लेना देना नहीं है। ये दोनों बातें मुझे हमेशा मोटिवेट करती रही। तो मैंने सोचा, मैं बहुत एनालिसिस किया, इस आधार पर मुझे समझ में आया कि रिक्रिस्टलाइजेशन का हमारे दैनिक जीवन में, हमारी लाइफ में भी बहुत ज़्यादा उपयोग है। अब क्या-क्या उपयोग है, आइए इसको हम आपसे साझा करते हैं। आपके ढेर सारे दोस्त, ढेर सारे रिश्तेदार, ढेर सारे जानने जानने वाले, पहचानने वाले, ढेर सारे आपने सराउंडिंग बना लिए हैं। जब ज़्यादा सराउंडिंग हो जाती है तो वही हमारे प्रगति के लिए, हमारे आगे बढ़ने के लिए रुकावट होती है। इन रुकावट को कौन आपके लिए वफादार है, कौन आपके लिए अच्छा दोस्त है, कौन अच्छा रिश्तेदार है, कौन आपके काम के नहीं है, इन सब लोगों को जानना बहुत जरूरी है। और जो आपके काम के नहीं है उनको कैसे आप अलग कर सकते हो, वो अलग करने का तरीका ही रिक्रिस्टलाइजेशन है। आप जब सबसे बुलंदियों पर होते हो यानी आपके पास ढेर सारे पैसे होते हैं हॉट कंडीशन में, उस समय आप सारे डिजॉल्व हो जाते हो। ऐसा हॉट सॉल्वेंट आप लेकर कंपाउंड को डिजॉल्व कर दो, सब कुछ डिजॉल्व हो जाता है। लेकिन धीरे धीरे तंगी आप दिखाइए, धीरे धीरे कूल डाउन करते जाइए। जैसे आपके पास पैसा कम होता जाएगा, आपके अनवांटेड लोग जो आपके सराउंडिंग में आपके प्रगति के लिए, आपके विकास के लिए जो लोग बाधक बनते हुए अपने आप या तो सॉल्वेंट उस कंडीशन में बह जाएँगे या तो आपसे अलग हो जाएँगे। तो रिक्रिस्टलाइजेशन का हमारे जीवन से, हमारे दैनिक लाइफ, हमारे डेली लाइफ से, डेली रूटीन से बहुत तगड़ा इसका बहुत अच्छा नाता है। जी हाँ, रिक्रिस्टलाइजेशन का इंट्रोडक्शन मुझे सबसे बेहतर जो लगा वो मैंने आपसे शेयर किया। रिक्रिस्टलाइजेशन क्या होता है या क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है? Recrystallization purification मेथड होता है। और रिक्रिस्टलाइजेशन में क्या होता है, सबसे पहले कंपाउंड को हम डिजॉल्व करते हैं, हॉट उसको टेम्परेचर को, सॉल्वेंट के टेम्परेचर को हम बढ़ाते हैं। जैसे जैसे वो डिजॉल्व होता है टेम्परेचर वो मैक्सिमम जितना तक हमें जनरली हम कई अलग अलग टेम्परेचर पर उसको प्योरिटी को करने का मेथड होता है। बॉइलिंग पॉइंट तक भी आप ले जा सकते हो, रिफ्लक्स भी कर सकते हो, उसके मिड टेम्परेचर को भी आप कर सकते हैं। उसके बाद धीरे धीरे आप कूलिंग जैसे करना शुरू करते हो, आपका कंपाउंड क्रिस्टलाइज होने लगता है, इम्प्योरिटी सॉल्वेंट तो रह जाता है, परिस्थितियों में रह जाते हैं इम्प्योरिटी, और उस इम्प्योरिटी को आप हटा देते हो, फिल्टर कर देते हो अपने लाइफ से। अब आप शुद्ध हो गए, चित्त हो गए, प्रसन्न हो गए, यही आपके रास्ते के लिए। अब आपको कोई नहीं रोक सकता प्रगति से। रिक्रिस्टलाइजेशन क्या होता है मैंने आपसे डिस्कस किया। अब हम समझेंगे how that recrystallization work. Recrystallization कैसे काम करता है। रिक्रिस्टलाइजेशन को काम करने की यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम बेसिक चीजों को समझेंगे। रिक्रिस्टलाइजेशन में सॉल्वेंट होता है, सॉल्यूट होता है और उसके बाद सॉल्यूशन बनता है। फिर प्रेसिपिटेशन होता है, न्यूक्लिएशन का प्रोसेस होता है, सेपरेशन करते हैं। सॉल्वेंट क्या होता है, जो सॉल्यूशन के फॉर्म में जिस फेज में है, लिक्विड में है और जिसकी अमाउंट सबसे ज्यादा होती है उसको सॉल्वेंट कहते हैं। और कम जो सॉल्यूशन होता है उसका फेज हमेशा सॉल्वेंट पर डिपेंड करता है। सॉल्यूट क्या होता है, जो कम अमाउंट में सॉल्वेंट में जो डिजॉल्व होता है, या दूसरे वर्ड में इसको हम कह सकते हैं जो कम अमाउंट में होता है, लेस अमाउंट में होता है, उसको सॉल्यूट कहते हैं। ये दोनों जब आपस में मिल जाते हैं, आपसे घुले मिले होते हैं, उस कंडीशन में इसको सॉल्यूशन बोलते हैं। ये होमोजेनियस फेज होता है। लेकिन जैसे परिस्थितियाँ आपकी कम कमतर होती जाती हैं, वैसे वैसे रिश्तेदारों का आपके साथ जुड़ने की संभावना कम से कम होती है और वे आपसे प्रेसिपिटेट आउट उनको करना आसान होता है। यानी कि as as the solution cools, the solvent can no longer hold the all of the solute molecules. इस चीज को हमें ध्यान देना है। धीरे धीरे हम कूलिंग करने पर हम इम्प्योरिटी को अलग कर सकते हैं और अपने कंपाउंड को, एपीआई को हम आसानी से प्यूरिफाई कर सकते हैं।
अब ढेर सारे लोगों के साथ ये होता है कि क्रिस्टलाइजेशन और Recrystallization दोनों एक होते हैं। नहीं दोस्त, Recrystallization और क्रिस्टलाइजेशन दोनों सेम नहीं होते हैं। क्रिस्टलाइजेशन जन्म होता है, जन्म होना होता है, और Recrystallization शिक्षा होता है। शिक्षा और संस्कार के द्वारा जो आप प्यूरिफिकेशन करते हो, जो आप शुद्धता करते हो, उसको Recrystallization कहते हैं, जिसको हिंदू संस्कृत में, भारतीय सभ्यता में इसको हम कहते हैं द्विज, यानी कि दूसरा जन्म होना। तो दोबारा दोबारा क्रिस्टलाइजेशन के प्रोसेस को ये प्यूरिफिकेशन मेथड होता है, जो आप अपने आत्मा का, अपने विचारों का, अपने संस्कारों का जो आप शुद्धिकरण करते हो, इसको ही Recrystallization बोलते हैं। तो क्रिस्टलाइजेशन में सबसे पहले कंपाउंड आपका सॉलिड फॉर्म में नहीं है, फर्स्ट टाइम सॉलिड फॉर्म में क्रिस्टलाइज करने के प्रोसेस को क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। यदि उसमें कोई इंप्योरिटी है, मेल्टिंग पॉइंट से इंप्योरिटी चेक कर सकते हैं, एचपीएलसी से कर सकते हैं, अलग मेथड्स होते हैं, उस पर फिलहाल हम डिस्कस नहीं करेंगे। इंप्योरिटी है तो उसको हम दोबारा प्यूरिफिकेशन के लिए Recrystallization ग्रीन केमिस्ट्री के अप्रोच का हम यूज करते हैं। तो यहाँ आपको ये समझ में आ गया Recrystallization और क्रिस्टलाइजेशन दोनों अलग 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 चीजें होती है, एक जन्म होता है और दूसरा शिक्षा होता है। अब Recrystallization के लिए हमें कौन से सॉल्वेंट को चूज करना चाहिए, इसके लिए भी आपको केमिस्ट्री पढ़ने की जरूरत नहीं है। शादियां किसके बीच होती हैं? जिनके बीच वैचारिक संभावना, वैचारिक संभाव होती है, उनके बीच शादियां होती। इसीलिए हमारे प्राचीन जात भारतीय भारतीय दर्शन में जाति, जाति का मतलब गुण, जिनके बीच एक जैसे गुण होते हैं उनके बीच शादियां होती हैं। ठीक ऐसा ही उस अपने भारतीय संस्कृत के, अपने सिविलाइजेशन, अपने कल्चर को फॉलो करते हुए हमें यहाँ समझना है like dissolves like. Polar compound polar solvent में डिजॉल्व होते हैं, non polar compound non polar solvent में डिजॉल्व होते हैं। जी हाँ, अब लेकिन कोई ऐसा जरूरी नहीं है भाई, अलग-अलग विचारों वालों के बीच भी तो शादियां होती हैं, अलग-अलग जातियों के बीच भी शादियां होती हैं। तो हमें ये तो हमें हो गया कि हमें एक बेसिक आइडिया हो गया कि लाइक डिजॉल्व लाइक, लेकिन हमें ट्राई मेथड करना चाहिए, हमें अलग-अलग सॉल्वेंट पर ट्राई करके उसके बाद हमें कंक्लूजन निकालना चाहिए कि ये डिजॉल्व होगा कि नहीं होगा। अब हमें कुछ बेसिक चीजों के बारे में यहाँ समझना है कि API must be soluble in hot solvent and insoluble in the cold solvent. The solvent should be non-toxic, non-carcinogenic, non-flammable and non-volatile. Generally, the boiling point of solvent should be below 100 degree centigrade Celsius. Impurity should be either be insoluble in hot solvent or soluble in cold solvent. Inert to compound. जो हमें ये सारी चीजों को ध्यान देना। पहला चीज मैंने आपको बताया कि एपीआई हॉट सॉल्वेंट में सॉल्युबल होना चाहिए और कोल्ड सॉल्वेंट में इनसॉल्युबल होना चाहिए। दूसरा, जो हमें सॉल्वेंट चूज करते हैं वो नॉन टॉक्सिक हो, क्योंकि हैंडल तो हमें करना है भाई।
हमारा कंपाउंड के प्यूरिफिकेशन से ज़्यादा जरूरी है कि हम जिंदा रहें। हम जिंदा रहेंगे तभी ढेर सारे कंपाउंड को प्यूरिफाई कर सकते हैं। रिश्तेदारी तो ढेर सारी चलती रहेगी, उसके ज़्यादा जरूरी है कि रिश्तेदारी के बोझ को ढोने से अच्छा है दोस्त आप आइसोलेट होकर पहले अपने आप को सेव करो। नॉन कार्सिनोजेनिक होना चाहिए। कैंसर कार्सिनोजेनिक ये भी टॉक्सिक आप कर सकते हो, कार्सिनोजेनिक नहीं होना चाहिए। नॉन फ्लेमेबल, आग भी नहीं लगना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप प्योरिफिकेशन कर रहे हो उसका प्योरिफिकेशन हुआ कि नहीं, इसके पहले आप ही आप ही उसके फ्लेम से चले गए ऊपर। नॉन वोलाटाइल, वोलाटाइल भी नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको ज़्यादा सॉल्वेंट यूज करना होगा। वोलाटाइल होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, वोलाटाइल के कंडीशन में वो वेपर के फॉर्म में आप उसका इनहेल ज़्यादा कर सकते हो। अगली चीज़ है boiling point of solvent should be below 100 degree centigrade. मतलब इत, क्या इतना ज़्यादा भी आपका बॉइलिंग पॉइंट नहीं होना चाहिए कि आपको आइसोलेशन करना, ड्राइंग करना मुश्किल हो। इसलिए बॉइलिंग जो सॉल्वेंट होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक हमें रखना चाहिए। इम्प्योरिटी के लिए कंडीशन है, इम्प्योरिटी या तो हॉट सॉल्वेंट में इंसॉल्युबल हो, हॉट सॉल्वेंट इंसॉल्युबल होता है तो उसको आप फिल्टर करके आइसोलेट कर सकते हो, या तो कोल्ड सॉल्वेंट में कूलिंग करने पर, सॉल्वेंट के कूलिंग करने पर उसमें डिजॉल्व हो जाए तो आपका क्रिस्टल आप आसानी से उसको आइसोलेट कर सकते हो। सॉल्वेंट हमेशा कंपाउंड से रिएक्शन करने वाले नहीं होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना है। एन एच टू टाइप का हो तो, अमीन टाइप का हो तो उसको हम कीटोन सॉल्वेंट यूज नहीं करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो गांठ बांधने वाली चीज है, आज का ब्रह्मास्त्र है कि the boiling point of the solvent should be lower than melting point of the compound. आपके कंपाउंड के मेल्टिंग पॉइंट, वर्ड पर ध्यान देना, ये बाय मिस्टेक नहीं लिखा हुआ है, कंपाउंड के मेल्टिंग पॉइंट से सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट हमेशा कम होगा, तभी वो प्योर सॉलिड अच्छे प्यूरिफिकेशन हो पाएंगी। अब हम आपसे चर्चा करेंगे कौन-कौन से, कैसे हम Recrystallization को करते हैं, कौन-कौन से प्रोसीजर होते हैं। सबसे पहले आपको अपने रिश्तेदारों को, बाकी लोगों को आपको अपने आप से अलग करना है तो क्या करना है, डिजॉल्व। सबसे पहले उनको अपने पैसे वाले कंडीशन चरम पीक पॉइंट पर ले जाओ, जहां पर उनको दिखाओ आप बहुत ज़्यादा पैसे वाले हो और आपसे क्लोज आएंगे। फिर जैसे जैसे सेचुरेटेड कंडीशन में जाओ, मीन्स कंपाउंड को आप डिजॉल्व करो, सेचुरेट करो, हीटिंग करने के बाद सेचुरेट हो जाए तो धीरे धीरे कूलिंग करो, रिश्तेदारों को दिखाओ, दोस्तों को दिखाओ, गांव वालों को दिखाओ, समाज वालों को दिखाओ, आप अब गरीब हो रहे हो। उस समय जैसे आप कूलिंग होना जाएगा, होता होना शुरू हो जाएगा, लोगों को लगेगा यार एक गरीब है, छोड़ो इसको, ये अब काम का नहीं, इससे अब फायदे नहीं हो सकते हैं। फिर लोग आपसे अलग होना शुरू होंगे। फिर और कूलिंग कीजिए और दिखाइए हम एकदम गरीब हैं। उस समय जो आपके सबसे अच्छे लोग होंगे वही आपके साथ होंगे। आइसोलेट कीजिए, सही गलत का पहचान हो गया। उसके बाद ड्राइंग कीजिए, उनसे और घनिष्ठ मित्रता बनाइए, रिश्तेदारी बनाइए, उनको और क्लोज में लाइए, उनका आप भी हेल्प कीजिए, क्योंकि आपके बुरे वक्त में जो होता है वो अच्छे वक्त में भी आपके साथ होना चाहिए। जी हाँ, अब हम Recrystallization को केमिस्ट्री के टर्म में समझेंगे। ये हो गया जनरल कहानियां।
हम सबसे पहले इम्प्योर कंपाउंड को हॉट सॉल्वेंट में डिजॉल्व करते हैं, थोड़ा थोड़ा डिजॉल्व करते जाते हैं, जैसे वो सेचुरेटेड होता जाता है। कब हमें पता चलेगा कि वो सेचुरेट हो गया? आप इम्प्योर कंपाउंड को मिला डिजॉल्व करते जाइए, जब वो डिजॉल्व होना बंद हो जाए उस कंडीशन में आपको पता लग गया ये सेचुरेट हो गया, पेट भर गया, भाई अब नहीं खाने वाला। उस कंडीशन में आप क्या कीजिए, आप हीटिंग बंद कीजिए, स्लोली उसको कूल करना शुरू कीजिए। हमेशा ये भी कला होती है, सबको क्रिस्टलाइजेशन नहीं आती, क्रिस्टलाइजेशन एक कला होती है और एक जो बहुत बड़ा पारखी होता है, जो बहुत बड़ा कलाकार होता है, उसको क्रिस्टलाइजेशन आता है। जी हाँ, इसको स्लोली आपको कूल करना है। स्लोली जैसे आप ठंडा करते जाते हो, आरटी तक आता है, आरटी के बाद आइस बाथ का यूज करके आप इसको कूल कर देते हो। उसके बाद आपका और अच्छे से क्रिस्टलाइजेशन मैटर क्रिस्टल हो जाता है, उसको आप आइसोलेट करो। आइसोलेट करने के बाद फिल्टर करके आइसोलेट करो। उसके बाद उसको या तो वैक्यूम ड्राई करो, या तो हीटिंग करके, या तो वैक्यूम हीटिंग दोनों को एक साथ अप्लाई करके उसको ड्राइंग करो, कंपाउंड को आपका आइसोलेट हो गया। इस प्रकार से आप एकदम शुद्ध परम चित्त शांति की अवस्था में हो गए। अब आप ईश्वर के करीब पहुँच सकते हो, यानी कि आप अपने कंपाउंड को सबमिट कर सकते हो एनएमआर के लिए, आईआर के लिए, मास के लिए, दूसरे जितने प्रोसीजर हैं, जितने भी प्रोसेस हैं, उस, उसके लिए आप अपने कंपाउंड को सबमिट कीजिए, आपका रिजल्ट आएगा, उसको डेटा को आप मैच कीजिए और आप बता दीजिए दुनिया के सामने कि नहीं आप प्योरिफिकेशन कर सकते हो, आप भी ईश्वर के करीब पहुँच सकते हो। अब हम आपसे यहाँ चर्चा करने वाले हैं ऐसे कौन-कौन से प्रॉब्लम्स होते हैं जो Recrystallization में हमें फेस करना पड़ता है। दोस्त ये सारी चीजें सबके साथ आने वाली हैं, तो दोस्तों इस सारी चीज को बहुत ही ध्यान समझिए। पहला है कि आप उसको क्रिस्टल फॉर्म नहीं होता, जैसे जैसे सोल्यूशन को आप कूल करते जाते हो, ठंडा करते जाते हो, क्रिस्टल ग्रोथ नहीं होता, क्रिस्टल फॉर्मेशन नहीं होता। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसमें इम्प्योरिटी होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो सही तरीके से प्योर नहीं हुआ है, इसके लिए आपको दोबारा से Recrystallization करना होगा। ऐसा होता है कि सॉलिड आपको आना चाहिए, लेकिन क्या होता है वो कंपाउंड ऑयली फॉर्म में आता है, इसको ऑयलिंग आउट बोलते हैं। इस प्रोसेस को ऑयलिंग आउट कहते हैं। अगर ऑयल का फॉर्मेशन बहुत ज्यादा ऑयल के फॉर्म में आया, सॉलिड नहीं आया, इसका मतलब कि जो उसमें इम्प्योरिटी है वो लिक्विड के फॉर्म में, उस लिक्विड इम्प्योरिटी जिसका मेल्टिंग, जिसका बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा ज्यादा है, वो ट्रैप हो गया है पार्ट के उसमें एपीआई के बीच में ट्रैप हो गया, उसको अलग करने के लिए आपको दोबारा Recrystallization करना है, स्लोली कूल करना है, अप्रोप्रिएट सॉल्वेंट लेना है। अब एक और चीजें, the crystal dissolve when they are rinsed with the solvent during the filtration. यहाँ पर ये बताने की कोशिश मैंने किया है कि जब Recrystallization आपने फिल्टर किया, वॉशिंग करते हैं कि थोड़ा बहुत उसमें रिंस करने के लिए आप वॉशिंग करते हैं, रिंस करते हैं, तो कूल सॉल्वेंट का, ठंडे सॉल्वेंट का आप यूज कीजिए। यदि आप हॉट सॉल्वेंट होगा, थोड़ा आरटी रूम टेम्परेचर पर भी सॉल्वेंट रखा होगा, तो उसमें आपका क्रिस्टल डिजॉल्व होगा, आपको यील्ड लॉस हो सकता है। अब the recovered, Product is not high purity. कई बार होता है कि आप उसको प्योरिफिकेशन करते हो लेकिन उसमें अच्छा प्योरिटी नहीं आता है। इसका रीजन है कि जो रिक्रिस्टलाइजेशन का प्रोसेस होता है उसमें आपने ध्यान से नहीं किया है। अब दोस्तों जाते जाते आपके दिमाग में एक सवाल तो होगा कि इसने सब कुछ तो बताया लेकिन मैकेनिज्म नहीं बताया, रिक्रिस्टलाइजेशन या क्रिस्टलाइजेशन का मैकेनिज्म क्या होता है। जैसे जन्म लेना आसान नहीं होता, जन्म जन्मत मरत दुसह दुख होई, ऐसा आपने हिंदी के एक प्रख्यात कवि जो 1500 के आसपास हुए थे उन्होंने बोला था कि जन्म लेते समय और मृत्यु के समय बहुत मुश्किल होता है। ऐसे जैसे जन्म लेते समय बहुत मुश्किल होता है, वैसे जब आप शिक्षा के लिए, एजुकेशन के लिए जाते हो, ढेर सारी परेशानियां आपके साथ आती हैं, आप परेशान हो जाते हो। कभी कई बार तो आप बहाने करके स्कूल नहीं जाते, पढ़ाई छोड़ने का मन करता है। जी हाँ, क्रिस्टलाइजेशन रिक्रिस्टलाइजेशन कंपाउंड के नजरिए से देखिए, एपीआई के नजरिए से देखिए तो उसके लिए दूसरा जन्म होता है। रिक्रिस्टलाइजेशन जन्म होता है, रिक्रिस्टलाइजेशन दूसरा जन्म होता है जो शिक्षा और संस्कार से मिलता है। तो इसके मैकेनिज्म की बात करें तो पहला होता है, पहला क्या होता है क्रिस्टलाइजेशन recrystallization का आपने उसको डिजॉल्व किया, मतलब पहला हो गया सैचुरेटेड सोल्यूशन, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ सैचुरेटेड सॉल्यूशन। दूसरा क्या हो गया, आपने धीरे धीरे कूलिंग करना शुरू किया, उसको न्यूक्लिएशन, मॉलिक्यूल्स पास पास आएंगे, दो दिल करीब आ रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो दिलों के करीब आने के प्रोसेस को केमिस्ट्री की रसायन विज्ञान की भाषा में हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लिएशन बोलते हैं। अब दिल और करीब आ गए तो प्यार का इजहार तो होना चाहिए ना। फिर क्या होता है, सुपर सेचुरेशन की अवस्था होती है। सुपर सेचुरेशन की अवस्था जैसे आती है उसके बाद क्रिस्टलाइजेशन हो जाता है, प्यार का इजहार हो जाता है। और सच्चा प्यार होता है तो शादी तो होनी ही है। आपका कंपाउंड क्रिस्टलाइज हो गया, उसको आपको क्या करना, फिल्टर करना है। अगर विरोध हो रहा है सबको दरकिनार कर दीजिए, आप एकजुट हो जाइए, एक हो जाइए, एक दूसरे को हो जाइए, दो दो जिसमें एक जान होकर आप उसको प्यूरिफाई कर दीजिए। ये दोस्तों रहा कंप्लीट प्रोसेस, कंप्लीट मैकेनिज्म। मैंने कोशिश किया आपको क्रिस्टलाइजेशन के बारे में आसान तरीके से बताने के लिए। अगर आपको कोई सजेशन चाहिए, कोई प्रॉब्लम्स आपको आ रही हैं क्रिस्टलाइजेशन में, तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वैसे पर्सनली भी मुझे आप मेल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम आपसे किसी दूसरे टॉपिक में किसी दूसरे दिन मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। एक बार बोलिए जय केमिस्ट्री।